क्या बाबा सहाब अमबेडकर हिंदू धर्म के लिए बहुत खराब राय रखते थे? आज कल अमबेडकर के नाम पर राजनीती करने वालों की बातने सुनें तो कुछ ऐसा ही लगेगा, लेकिन सत्य इस से बिल्कुल उलठ है. हम आपको कुछ ऐसे तक्थे बताते हैं, जिनके बाद अमबेडकर के बारे में आपकी राय बदल जाएगी. क्या आप जामते हैं कि अमबेडकर ने उपनिशदों को लोकतंत्र का अधार माना है? डॉक्टर अमबेडकर ने उपनिशदों का व्यापक अध्ययन किया था. उन्होंने उपनिशद के चार महावाक्टियों को लोकतंत्र का अध्यात में काधार बताया है. जादपात तोड़क मंडल में अपने मशूर भाषन में. अमबेडकर ने कहा था कि सुतंत्रता और बराबरी के लिए कहीं बाहर से कुछ सीखने की जरूरत नहीं है. ये सब कुछ उपनिशदों में ही मिल जाएगा. अपनी पुस्तक रिड्ल्स ऑफ हिंदुईजम में उन्होंने इस विचार पर विस्तार से बात की है. क्या आप जानते हैं कि हिंदू सिविल कोर्ट चाहते थे अमबेडकर? अमबेडकर के नाम पर राजनीती करने वाले आज समान नागरिक कानून के सबसे बड़े विरोधी हैं. लेकिन वो नहीं जानते कि अमबेडकर शुरू से ही एक देश, एक कानून के सबसे बड़े हिमायती थे. उन्होंने तो हिंदू सिविल कोर्ट की वकालत की थी. 11 जनवरी 1950 को अपने भाषन में, डॉक्टर अमबेडकर ने कहा था कि हिंदू नागरिक बिल एक प्रगतिशील विवस्ता है, यह बिल पूरी तरह हिंदू धार्मिक ग्रंथों पर आधारित था. क्या आप जानते हैं कि अमबेडकर चाहते थे कि संस्कृत राष्टर भाषा बने? 11 सितंबर 1949 को संडे हिंदूस्तान स्टैंडर्ड के अंक में तब के कानून मंत्री बाबा साहब अमबेडकर की राय छपी है, जिसमें उन्होंने संस्कृत को भारती इसंग की भाषा बनाने की वकालत की थी. All India Scheduled Cast Federation की बैठक में भी उन्होंने खुल कर अपनी राय जताई थी. उनका कहना था कि केवल संस्कृत भाषा ही इस पूरे राष्टर का सही प्रतिनिधित्व करती है. क्या आप जानते हैं कि अमबेडकर सिंधू जल समझाओते के विरोध में थे? डॉक्टर अमबेडकर ने पाकिस्तान के साथ सिंधू जल समझाओते का विरोध किया था. उन्होंने कहा था कि सिंधू के जल पर पहला अधिकार भारतियों का है. बिर्टिश अर्थशास्त्री हेंरी विंसिंट हड्सन ने अपनी किताब दे ग्रेट डिवाइड 1969 में बावा साब अमबेडकर वो पहले नेता थे जिन्होंने अनुसूचित जातियों की लोगों को इसाई मिशनरीयों के खत्रे से आगाह किया था. प्रोफिसर लक्ष्मी नरासु की किताब The Essentials of Buddhism में उन्होंने लिखा है कि सामाजिक सुधार को इसाई मिशनरीयों को पसंद नहीं करते थे. अमबेडकर की पसंद और नापसंद बिलकुल शीशे की तरह साफ है. वो हर्म आमले में राष्ट्रवादी थे. वो आरियों के आक्रमन जैसी मनगढंत बातों का खुल कर हंडन करते थे. वो चाहते थे कि बटवारे के बाद भारत के सभी मुसल्मानों को पाकिस्तान भेज दिया जाए. यही कारण है कि कॉंग्रेसियों और वामपंथियों ने कड़वा हट पैदा हो गई. लेकिन इसका यह मतलब नहीं है कि अमेरिट कर हिंदु धर्म के विरोधी थे.